Hello friends welcome to lecture series on theory of computations दोस्तों प्रीवियस वीडियो में हमने कुछ बेसिक एग्जांपल्स के ज़रिए ऑटोमेटा को डिज़ाइन करना सीखा। इस वीडियो में और कुछ हम एग्जांपल देखेंगे। तो आइए सबसे फ़र्स्ट एग्जांपल को देखते हैं, जिसके अंदर हमें उस ऑटोमेटा को ड्रॉ करना है, जो उन स्ट्रिंग्स को एक्सेप्ट करेगा, जो स्टार्ट हो रहे हैं विथ लेटर ए तो जब भी दोस्तों आपको किसी भी ऑटोमेटा को ड्रॉ करना हो तो बेसिक रूल याद रखिए कि सबसे पहले आप सबसे छोटी स्ट्रिंग कौन सी एक्सेप्ट होगी उसके बारे में सोचिए। मतलब यहाँ पर मैं क्या बताना चाह रहा हूँ आपको कि अगर मुझे एक ऐसा ऑटोमेटा डिज़ाइन करना है जो उन स्ट्रिंग्स को एक्सेप्ट करे जो स्टार्ट हो रहे हैं ए से, दोस्तों सबसे छोटा स्ट्रिंग कौन सा होगा जो ए से स्टार्ट होगा? वो खुद ए होगा राइट तो अगर हमारे पास स्ट्रिंग ए है तो ये सबसे छोटी स्ट्रिंग होगी जो ए से स्टार्ट हो रही है। तो दोस्तों इसके लिए पहले आप ऑटोमेटा डिज़ाइन कीजिए। एक बार आपने इसके लिए ऑटोमेटा डिज़ाइन कर लिया तो इससे बड़े लेंथ वाले के लिए हम उसी को मॉडिफाई कर सकते हैं। कैसे जरा देखेंगे यहाँ पर। तो जैसे कि आप सबको पता है कि सबसे पहले कोई भी ऑटोमेटा हो, हम स्टार्ट स्टेट बनाते हैं। मतलब स्टार्ट स्टेट कंपलसरी है। तो यहाँ पर हम लोग सबसे पहले स्टार्ट स्टेट बनाएँगे, जिसे मैं कहता हूँ एस नॉट ओके तो यहाँ पर दोस्तों हमारी जो सबसे छोटी स्ट्रिंग है वो क्या है? ए है। तो सपोज़ मुझे सिर्फ़ ए को एक्सेप्ट कराना था तो उसके लिए ऑटोमेटा मैं कैसे बनाऊँगा? अगर मुझे सिर्फ़ ए को एक्सेप्ट कराना है तो? तो एस नॉट के बाद दोस्तों जैसे ही मुझे ए दिखेगा तो मैं एक नए स्टेट पे जाऊँगा और उस नए स्टेट को मैं कह देता हूँ एस वन ओके तो ये हमारा जो नया स्टेट है, ये एस वन है और यही दोस्तों फाइनल स्टेट होगा बिकॉज़ हमें स्ट्रिंग ए को एक्सेप्ट कराना था। तो जैसे ही हम स्टार्ट स्टेट पे हमें ए मिलता है, हम नए स्टेट पे चले गए और ये स्टेट दोस्तों हमारा फाइनल स्टेट है क्योंकि मुझे ए को एक्सेप्ट कराना है। तो अगर ए ए रीड करने पे मैं एस वन पे पहुँच रहा हूँ तो S one should be final state right तो ये हो गया वो ऑटोमेटा जो ए को एक्सेप्ट करेगा, ठीक है? लेकिन दोस्तों अगर सपोज़ इससे कोई बड़ी स्ट्रिंग हम लोग लेते हैं, अब हम और दूसरी भी जो जो पॉसिबिलिटीज होगी उसे कंसिडर करेंगे। तो एक चीज़ जो मैं बता रहा हूँ उसे ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले आपने क्या सोचा कि जो सबसे छोटी स्ट्रिंग होगी उसके लिए ऑटोमेटा बनाओ। दोस्तों जब भी हम डेफिनाइट ऑटोमेटा की बात करते हैं, डेफिनाइट फाइनाइट यहाँ पर डिटर्मिनिस्टिक finite automata की बात करते हैं, not definite, deterministic finite automata की दोस्तों जब हम लोग बात करते हैं, तो दोस्तों डिटर्मिनिस्टिक finite automata में हर एक स्टेट से हर एक सिंबल के लिए मूव होना चाहिए। मतलब यहाँ पर आपके पास जो सिग्मा है उसमें क्या क्या है, उसमें ए है और उसमें बी है, राइट? तो हर एक स्टेट से ए के लिए और बी के लिए मूव होने चाहिए। मतलब कोई भी स्टेट में समझो ए के लिए तो मूव है, मतलब ए मिलने पर क्या करना है ये आपने बताया, लेकिन बी मिलने पे क्या करना है ये नहीं बताया, तो दोस्तों वो डिटर्मिनिस्टिक finite automata नहीं हो सकता। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे स्टार्ट स्टेट में दोस्तों हमने ये बताया कि अगर मुझे ए मिलता है तो मैं एस वन पे जा रहा हूँ, लेकिन अगर आप स्टार्ट स्टेट में हो और आपको बी मिलता है सपोज, तो आप क्या करोगे? तो क्योंकि दोस्तों हमें उन स्ट्रिंग्स को एक्सेप्ट करना है जो स्टार्ट हो रहे हैं ए से, तो अगर कोई स्ट्रिंग बी से स्टार्ट होता है आप अभी स्टार्ट स्टेट पे हो मतलब आपने अभी तक कुछ रीड नहीं किया है, और स्टार्ट स्टेट पे होने के बाद दोस्तों आपको सबसे पहला जो कैरेक्टर है वो बी मिलता है मतलब आपकी स्ट्रिंग किससे स्टार्ट हो रही है? बी से स्टार्ट हो रही है। इसलिए दोस्तों वो इनवैलिड स्ट्रिंग हो गई क्योंकि आपको वो स्ट्रिंग रीड ही नहीं करना था जो बी से स्टार्ट हो रहा है। तो आप क्या करोगे, अगर आप स्टार्ट स्टेट में हो और आपको अगर बी मिलता है तो आप एक नए स्टेट में आओगे और उस स्टेट को हम लोग क्या कहेंगे? डेड स्टेट। अगर आपको याद होगा दोस्तों, हमने डेड स्टेट यहाँ पर डिस्कस किया हुआ है पहले कि डेड स्टेट वो स्टेट होता है जिसमें जाने के बाद आगे इनपुट कुछ भी रहने दो, हमें मतलब नहीं। मतलब अगर आपकी स्ट्रिंग दोस्तों बी से स्टार्ट हो गई तो आगे चाहे ए आने दो चाहे बी आने दो, वो सारा का सारा इनपुट इनवैलिड ही होगा। क्या आप इसे समझ रहे हैं? मैं एक example के ज़रिए बताता हूँ। मान लीजिए दोस्तों हमारे पास जो स्ट्रिंग है वो है बी ए बी ए, ठीक है। ये स्ट्रिंग मैं इस मशीन, ये ऑटोमेटा को देता हूँ, तो ये ऑटोमेटा क्या देखेगा, सबसे पहले मुझे बी मिला, राइट। तो बी मिलते ही वो किस किस स्टेट में आ जाएगा, डेड स्टेट में आ जाएगा। क्यों? क्योंकि दोस्तों ये स्ट्रिंग बी से स्टार्ट हो रही है, जबकि हमें उन स्ट्रिंग को एक्सेप्ट करना था जो ए से स्टार्ट हो रहा है। तो दोस्तों बी के बाद चाहे ए आए चाहे बी आए, आगे कुछ भी आए, उससे मुझे कुछ भी मतलब नहीं है। एक बार डेड स्टेट में आ गए तो आप आगे ए आने दो बी आने दो, आपको कोई मतलब नहीं, क्योंकि वो स्ट्रिंग इनवैलिड हो चुकी है। क्या आपको ये अच्छे से समझा? वेरी गुड। तो यहाँ पर दोस्तों अब देखिएगा, तो जो स्टार्ट स्टेट है उससे मैंने ए के लिए भी मुँह दिखा दिया और बी के लिए भी मुँह दिखा दिया, मतलब दोनों के लिए जो ट्रांजिशन होगा वो हम लोगों ने दिखा दिया यहाँ पर। लेकिन अगर हम लोग एस वन की बात करें तो दोस्तों एस वन पे हमने एक भी अभी तक ट्रांजिशन नहीं दिखाया। मतलब एस वन पे अगर आप हो और आपको ए मिलता है और बी मिलता है, तब आप क्या करोगे, उसके लिए यहाँ पर ट्रांजिशन नहीं दिखाया गया है। तो जरा सोचिए दोस्तों, अगर आपकी स्ट्रिंग ए से स्टार्ट होती है तो ही तो आप एस वन पे पहुंचोगे ना। मतलब कोई भी स्ट्रिंग ले लो, for example A B A A, ये स्ट्रिंग है। तो दोस्तों आपको अगर स्टार्ट में ए मिलता है, आप स्टार्टिंग में पहले यहाँ एस नॉट पे रहोगे, जैसे ही ए मिलेगा आप एस वन पे चले जाओगे, ठीक है। तो एस वन पे जाने के बाद दोस्तों आप एस वन पे जा क्यों रहे हो, क्योंकि आपकी स्ट्रिंग ए से स्टार्ट हो रही है। दोस्तों एक बार आपकी स्ट्रिंग ए से स्टार्ट हो गई तो आगे कुछ भी रहने दो ना, आपकी क्राइटेरिया सेटिस्फाई हो गई, क्योंकि आपको बस क्या चेक करना था, आपको ये चेक करना था कि आपकी जो स्ट्रिंग है वो स्टार्टिंग विद ए होनी चाहिए, और वो स्टार्टिंग विद ए है, तो इसलिए ए एक बार आपको स्टार्ट में ए मिल गया तो आगे कुछ भी रहने दो, उससे आपको कोई मतलब नहीं होगा। तो इसलिए दोस्तों एक बार हम लोग अगर एस वन पे पहुँच गए तो आगे चाहे ए आने दो चाहे बी आने दो, हम इसी स्टेट पे रहेंगे, तो इसे हम सेल्फ लूप से दिखाएँगे। तो इसका मतलब होता है कि एस, देखो एस वन में मैंने ऐसे सेल्फ लूप दिखाया ए कोमा बी, मतलब चाहे आगे ए मिले चाहे बी मिले, हम फाइनल स्टेट में ही रहेंगे। तो जरा इस स्ट्रिंग को हम दिखा, यहाँ पर एसेप्ट करके दिखाते हैं थ्रू दिस ऑटोमेटा। तो दोस्तों इनिशियली यहाँ पर हम लोग सबसे पहले ए को रीड करेंगे, हम स्टार्ट स्टेट में रहेंगे, ठीक है। ए को रीड करेंगे तो कहाँ पहुँचेंगे हम लोग, एस वन पे पहुँचेंगे, ठीक है। यहाँ पर हम एस वन पे पहुँच चुके हैं, फिर हम बी रीड करेंगे, लेफ्ट टू राइट रीडिंग होती है दोस्तों। जब हम लोग बी रीड करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों एस वन पे रहकर अगर आपको बी मिलता है, फिर आप कहाँ पर हो, एस वन पे ही हो। फिर आगे आप बढ़ोगे, आप एस वन पे हो अभी और ए मिलता है आपको, फिर से एस वन पे रहोगे। फिर आगे आप दूसरा कैरेक्टर रीड करोगे ए, तो आप एस वन पे हो, आपको ए मिलता है, तो अगेन आप एस वन पे रहोगे, राइट। और इस तरह दोस्तों पूरी स्ट्रिंग की रीडिंग खत्म हो जाएगी और आप फाइनली एस वन पे रहोगे। मतलब आप समझ रहे हो, इनिशियली अगर आपको ए मिल गया तो आप एस वन पे पहुँच गए, आगे स्ट्रिंग में चाहे बी रहे चाहे ए रहे, आप हमेशा S1 पे ही लूप करते रहोगे। मतलब स्ट्रिंग खत्म हो जाने के बाद भी हम S1 पे ही रहेंगे और S1 क्या है? फाइनल स्टेट इसलिए स्ट्रिंग क्या कर ली जाएगी? एक्सेप्ट की ली जाए, कर ली जाएगी, ठीक है? अगर दोस्तों कोई भी स्ट्रिंग यहाँ पर बी से स्टार्ट हो जाती है तो आप स्टार्ट स्टेट में रहोगे और अगर आपको बी मिलता है तुरंत आप डेड स्टेट में आ जाओगे और आपकी स्ट्रिंग जो है वो रिजेक्ट कर ली जाएगी। मतलब पूरी स्ट्रिंग यहाँ पर स्कैन करने के बाद अगर आप फाइनल स्टेट में नहीं पहुँच रहे हो तो वो स्ट्रिंग दोस्तों एक्चुअली में रिजेक्ट की जा चुकी है। तो आई होप आपको अच्छे से समझ में आया कि ये ऑटोमेटा कैसे डिज़ाइन किया गया। याद रखिएगा दोस्तों कि हर एक स्टेट में, हर एक स्टेट में ए और बी दोनों के लिए मूव होना चाहिए। मतलब जितने भी अल्फ़ाबेट में सिंबल्स रहेंगे, उन सारे सिंबल्स के लिए मूव हर एक स्टेट पे होना चाहिए। जैसे एस नॉट पे आप देखोगे ए के लिए भी मूव है बी के लिए भी मूव है डेड डेड स्टेट में भी ए और बी के लिए मूव है और एस वन पे भी ए और बी के लिए ट्रांजिशन है कि कहाँ पर आप जाओगे। तो आइए दोस्तों, इसके नेक्स्ट बिट को देखते हैं। दोस्तों, अगले बिट में हमें उस फाइनाइट ऑटोमेटा को डिज़ाइन करना है जो उन स्ट्रिंग्स को एक्सेप्ट करेगा जो एंड हो रहे हैं ए के साथ। तो जैसा कि मैंने आपको रूल बताया कि सबसे पहले आपको उस स्ट्रिंग को सोचना है सब, जो सबसे छोटा होगा और हमारी क्राइटेरिया को सेटिस्फाई करेगा। मतलब दोस्तों, इस केस में हम उस सबसे छोटे स्ट्रिंग को पहले ढूंढेंगे जो एंड विथ ए हो रहा है। तो सबसे छोटा कौन सा स्ट्रिंग है जो जिसकी एंडिंग ए से हो रही है? दोस्तों खुद ए जो ए है दोस्तों वो स्टार्ट विद भी ए है और एंड विद भी ए है। तो हम सबसे पहले इसके लिए यहाँ पर डिटर्मिनिस्टिक ऑटोमेटा बनाएँगे। तो यहाँ पर दोस्तों मैं सबसे पहले स्टार्ट स्टेट बनाऊँगा, जैसे आपको पता है कि हम सबसे पहले स्टार्ट स्टेट बनाते हैं। स्टार्ट स्टेट में हम जैसे ही ए को रीड करेंगे, हम एक नए स्टेट में चले जाएँगे और वो स्टेट होगा S1 जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हर एक स्टेट का कुछ ना कुछ पर्पस होता है। तो S1 का क्या पर्पस है? अगर आप S1 पे पहुँच रहे हो, इसका मतलब आप यहाँ पर उस स्ट्रिंग को रीड कर चुके हो जो एक से एंड हो रहा है। तो यही दोस्तों हमारा क्या होगा? फाइनल स्टेट होगा, राइट? तो आपको क्या करना है, जो सबसे छोटी स्ट्रिंग होगी ना, जो सबसे छोटी स्ट्रिंग होगी जो हमारी क्राइटेरिया को सेटिस्फाई कर रहा है, सिर्फ़ उसको ध्यान में रखकर आप अपना ऑटोमेटा डिज़ाइन करो। तो अगर दोस्तों मुझे सिर्फ़ इस स्ट्रिंग को एक्सेप्ट करना होता तो ऑटोमेटा कैसे होती थी कि मैं एस नॉट पे हूँ और जैसे मुझे ए दिखता है मैं नए स्टेट एस वन पे आ जाता हूँ, ठीक है। तो अब हम इससे बड़े वाले स्ट्रिंग के लिए सोचेंगे। दोस्तों अगर कोई स्ट्रिंग बी से स्टार्ट होती थी तो चलेगा, क्योंकि मुझे स्टार्ट किससे हो रहा है इससे मतलब नहीं है, मुझे एंड ए से चाहिए। क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा, हमें वो स्ट्रिंग चाहिए जो एंड विथ क्या हो रहे हैं, ए हो रहे हैं। इसलिए दोस्तों अगर मेरे पास कोई स्ट्रिंग है B B B B A, तो मुझे इससे मतलब नहीं है कि शुरू में कितने बी आ रहे हैं, मुझे इससे मतलब है कि वो एंड में ए है कि नहीं। इसलिए अगर दोस्तों मैं स्टार्ट स्टेट में हूँ और अगर मुझे शुरू का लेटर स्कैन करने पर बी मिलता है तो मैं क्या करूँगा, आगे नहीं बढ़ूँगा, मैं यहाँ पर स्टार्ट स्टेट में ही रहूँगा। क्यों? क्योंकि वो सारे दोस्तों जो इनपुट्स हैं उससे मुझे कोई भी मतलब नहीं है। इस चीज को जरा समझिएगा अच्छे से, पूरा ध्यान से दोस्तों समझे कि अगर मुझे बी मिलता है स्टार्ट स्टेट में तो मैं स्टार्ट स्टेट पे ही लूप करूँगा। मतलब उन बी से मुझे कुछ भी इंटरेस्ट नहीं है। मैं ये देखना चाहता हूँ कि स्ट्रिंग में ए कब मिल रहा है एंड में मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। तो इसलिए दोस्तों जितने भी बी आगे आते जाए, मतलब पहला बी, दूसरा बी, तीसरा बी, चौथा बी, हम आगे मूव नहीं करेंगे, हम स्टार्ट स्टेट में ही लूप करेंगे, वेट करते रहेंगे कि हमें ए मिल रहा है कि नहीं। और जैसे ही हमें ए मिलेगा दोस्तों, हम आगे बढ़ जाएँगे, एस वन पे पहुँच जाएँगे, ठीक है। अब एस वन फाइनल स्टेट है, लेकिन ऐसा जरूरी थोड़ी ना है कि आपको ए मिल गया तो आप, आपका स्ट्रिंग एंड हो रहा है ए से, नहीं। हो सकता है दोस्तों ए के बाद बी आ जाए, राइट। तो अगर दोस्तों ए के बाद बी आ जाता है, क्योंकि ए मिलते ही आप एस वन पे पहुँच गए, जैसे ही आपको दोस्तों बी दिखता है एस वन पे, तो इसका मतलब ये हुआ कि आपकी स्ट्रिंग ए के साथ एंड नहीं हो रही है। तो आप फिर से चले आओगे दोस्तों एस नॉट पे, कि किस, किस लिए चले आओगे, क्योंकि अभी तक का जो भी कैलकुलेशन था, जो भी आपने स्कैन किया है, अब वो कुछ काम का नहीं है। जरा इस चीज को अच्छे से समझिएगा, एकदम पूरा फुल फोकस करके समझिएगा कि दोस्तों जैसी देखिए शुरू में जितने भी बी आ रहे थे सबको मैंने इग्नोर किया क्योंकि वो हमारे कुछ काम के नहीं थे। जैसे मुझे ए दिखा मैं फाइनल स्टेट में पहुँच गया, क्योंकि देखो मैंने आपको पहले ही बताया कि हम स्ट्रिंग को स्कैन लेफ्ट टू राइट करते हैं, तो आगे और क्या क्या है मुझे नहीं पता। मैं अभी करंट स्ट्रिंग जो कैरेक्टर है उसे देखकर बस डिसाइड कर सकता हूँ मुझे कहाँ जाना है। तो दोस्तों जैसे ही मुझे ए मिलेगा, मैं स्टार्ट स्टेट में हूँ, जैसे ही मुझे ए मिलेगा तो मुझे ये नहीं पता कि ये एंड वाला कैरेक्टर है कि अभी बीच में है, पर अगर ये एंड वाला होता तो मैं फाइनल स्टेट में मुझे जाना चाहिए, इसलिए मैं फाइनल स्टेट में चले गया, ठीक है। एक बार मैं फाइनल स्टेट में चला गया, लेकिन मुझे पता चला कि आगे और भी कैरेक्टर है, और आगे अगर मुझे बी मिलता है मतलब मेरा डिसीजन गलत था, ये अभी ये जो स्ट्रिंग है अभी बा, बाकी है, तो इसलिए मैं फिर से वापस एस वन नॉट पे चला आऊँगा कि भाई ये जो ए मुझे मिला था ये एंड वाला ए नहीं है, ये बीच वाला ए है, तो वापस से आओ एस नॉट पे, ठीक है। तो दोस्तों वापस से हम एस नॉट पे आ जाएँगे। अब मान लीजिए इसके बाद दोस्तों फिर से ए आता है, ठीक, तो हम फिर से एस नॉट से कहाँ चले जाएँगे, हम एस वन पे चले जाएँगे। और मान लीजिए इतना ही अगर स्ट्रिंग होता था तो दोस्तों हम फाइनली कहाँ पर होते थे, एस वन पे होते थे। हमारी स्ट्रिंग क्या कर ली जाती थी, एक्सेप्ट कर ली जाती थी। एक और एग्जाम्पल लेकर बताता हूँ। देखो अगर हमारे पास ये होता था बी ए ए ए ए, ठीक है, ओके, तो देखो हमें इनिशियली क्या मिला, हम स्टार्ट स्टेट में और इनिशियली मुझे बी मिला, मुझे बी में कोई इंटरेस्ट नहीं, मैं स्टार्ट स्टेट पे रहूँगा। जैसे ही मुझे दोस्तों नेक्स्ट मैंने स्कैन किया, अब मैं अगला कैरेक्टर स्कैन करूँगा, बी का काम हो गया, ओके। एक बार आपने किसी कैरेक्टर पे ट्रांजिशन फाइंड कर लिया, फिर नेक्स्ट कैरेक्टर स्कैन करना है, तो अब मैं ए स्कैन करूँगा। कहाँ पर हूँ मैं अभी, स्टार्ट स्टेट पे हूँ, ठीक है। अब दोस्तों स्टार्ट स्टेट पे रखकर मुझे ए मिला, तो मुझे नहीं पता ये बीच वाला ए है कि एंड वाला ए है, क्योंकि मशीन देखो, देखो यहाँ पर मैं आपको ये इसको देखकर लग रहा है ये बीच वाला है, लेकिन आप इसे कंप्यूटर दे रहे हो तो कंप्यूटर ने भी आगे तक पूरी स्ट्रिंग को स्कैन नहीं किया है, तो उसे अगर करंटली अभी ए मिलता है तो अब वो पता नहीं कि वो बीच वाला है कि एंड वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोग ऐसा अज्यूम कर रहे हैं कि सपोज मुझे ये नहीं पता ये एंड वाला है कि बीच वाला है, लेकिन अगर ये एंड वाला होता तो मैं फाइनल स्टेट में जाता था, इसलिए एस नॉट से हम कहाँ चले जाएँगे? हम फाइनल स्टेट एस वन में चले जाएँगे। दोस्तों, उसके बाद मुझे फिर से ए मिलता है। तो जरा सोचिएगा दोस्तों, अगर मेरे को ए मिला, उसके बाद कितने भी ए आने दो, मेरी स्ट्रिंग ए से ही एंड होगी राइट इसलिए अगर आप S1 में पहुँच चुके हो और आपको आगे ए मिलता है तो दोस्तों हम यहाँ पर ही रहेंगे। क्यों? क्योंकि S1 क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? उन स्ट्रिंग्स को जो एंड विथ ए हो रहे हैं। इसलिए ए के बाद कितने भी ए आने दो, वो स्ट्रिंग एंड विथ ए ही होगा राइट आप समझ रहे हो इस चीज़ को? अगर कोई स्ट्रिंग के पास दोस्तों ए है, उसके बाद कितने भी ए आने दो, वो स्ट्रिंग ए से ही एंड होगा। इसलिए S1 पे अगर मैं हूँ तो आगे कितने भी ए आने दो, मैं S1 पे ही रहूँगा। तो दोस्तों ये ए के बाद मैं S1 पे ही रहूँगा, फिर दूसरा ए मिलेगा तो भी मैं S1 पे ही रहूँगा, तीसरा मुझे ए मिलेगा तो भी मैं S1 पे ही रहूँगा। और इस तरह पूरी स्ट्रिंग स्कैन हो जा स्कैन हो जाने के बाद मैं S1 पे ही हूँ, जो फाइनल स्टेट है, इसलिए इस स्ट्रिंग को एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। सो आई होप दोस्तों आपको अच्छे से समझा कैसे इसके लिए ऑटोमेटा डिज़ाइन किया गया। एक चीज़ याद रखिएगा, आपकी पूरी फाइनल ऑटोमेटा बन गई तो आपको ज़रूर चेक करना है कि हर एक स्टेट में आपने दोनों सिंबल्स के लिए ट्रांजिशन दिखाया कि नहीं मतलब ए और बी के लिए। तो आप एस नॉट पे देखोगे मैंने ए के लिए ट्रांजिशन दिखाया बी के लिए दिखाया है एस वन पे मैंने ए के लिए दिखाया है बी के लिए दिखाया है। दोस्तों अगर आपको इसकी वर्किंग को और भी अच्छे से समझना है तो एक और आप दो तीन example लेकर आप खुद चेक कर लीजिएगा। एक और मैं example लेकर बता देता हूँ। मान लीजिए हमारे पास है B A B A B A okay ये मेरे पास स्ट्रिंग है। तो इनिशियली मैं सबसे पहले स्टार्ट स्टेट पे रहूँगा। कभी भी हम सब शुरुआत कहाँ से करते हैं? स्टार्ट स्टेट से, जहाँ पर हम ये ऐसे एरो दिखा रहे हैं। तो दोस्तों हम स्टार्ट स्टेट में है, कहाँ पर है? एस नॉट पे, ठीक है? तो एस नॉट पे है और मुझे क्या मिला? बी मिला। तो दोस्तों एस नॉट पे अगर हूँ और मुझे बी मिला तो मैं कहाँ जा रहा हूँ? मैं वापस से एस नॉट पे आ रहा हूँ, ठीक है? क्योंकि बी में मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है। तो ये मुझे लेकर जाएगा वापस से एस नॉट पे, ठीक है? अब मैं एस नॉट पे हूँ, अगला कैरेक्टर रीड करूँगा। अगला कैरेक्टर क्या है? ए। तो अगला कैरेक्टर दोस्तों मेरे पास ए है और जैसे ही मुझे ए यहाँ पर मिलता है तो मैं नए स्टेट में चले जाऊँगा जो है एस वन, ठीक है? तो अभी मुझे लेकर जाएगा एस वन पे, क्योंकि दोस्तों मेरे को अभी पता नहीं कि आगे और क्या क्या कैरेक्टर्स है, ये आप अज्यूम कर, आप ऐसा मत समझिएगा अगर कंप्यूटर के पास है तो कंप्यूटर को तो पहले ही पता चल जाएगा ना उसका लेंथ कितना है, वो देखकर कि वो बीच वाला है कि एंड वाला है। एक्चुअली में दोस्तों हम लोग ये जब ऑटोमेटा डिजाइन कर रहे हैं, ये बहुत पुरानी थ्योरी है। आपकी जो डिजिटल कंप्यूटर्स में आप हाई लेवल के प्रोग्राम्स लिखते हो, उस तरह का आपको सोचकर यहाँ पर नहीं करना है। मतलब जब भी आप ऑटोमेटा डिजाइन करो यहाँ पर, तो आपको ये समझना है कि जिस भी किसी स्ट्रिंग को आप स्कैन कर रहे हो, तो जो करंट अभी आप कैरेक्टर स्कैन कर रहे हो उसके आगे का आपको कुछ भी नहीं पता। तो करंट कैरेक्टर देखकर ही आपको डिसीजन लेना है कि कहाँ जाना है कहाँ नहीं जाना है, ठीक है? तो इसलिए जब आप दोस्तों ए को रीड कर रहे हो यहाँ पर, तो आप चले जाओगे एस वन पे, या अज्यूम करके कि वो एंड विथ ए वाला है। तो दोस्तों हम एस वन पे चले गए, लेकिन जैसे ही एस वन पे गए हम लोग, तो नेक्स्ट कैरेक्टर स्कैन करने में मुझे बी मिल गया, मतलब मेरा डिसीजन रॉन्ग था कि वो एंड कैरेक्टर है। तो इसलिए मैं वापस से कहाँ पर चले आऊँगा, एस नॉट पे चले आऊँगा। तो एस वन पे मुझे अगर बी मिला तो वापस से मैं चला आया एस नॉट पे, मतलब अभी तक का किया धरा सब खराब हो गया, ठीक है। तो अब दोस्तों फिर से मैं यहाँ पर जब नया नेक्स्ट कैरेक्टर स्कैन करता हूँ तो मुझे ए मिलता है।
तो एस नॉट पे दोस्तों मुझे अब यहाँ पर ए मिल रहा है तो फिर से मैं एस वन पे चला जाऊँगा, ये अज्यूम करके वो एंड कैरेक्टर है। लेकिन दोस्तों जैसे ही मैं नेक्स्ट कैरेक्टर रीड करता हूँ वो बी आता है है ना? तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ नेक्स्ट कैरेक्टर दोस्तों हम एस नॉट एस वन पे रह के रीड करते हैं बी तो मतलब मेरा डिसीज़न गलत था प्रीवियस वाला तो मैं वापस से एस नॉट पे चले आऊँगा। अब एस नॉट पे दोस्तों रहकर हम नेक्स्ट कैरेक्टर रीड करते हैं, जो क्या है ए है। तो दोस्तों एस नॉट पे अगर मुझे मिलेगा तो मैं कहाँ पर चले आऊँगा? मैं वापस से एस नॉट एस वन पे चले आऊँगा। और दोस्तों इसके बाद हमारा क्या हो गया, स्ट्रिंग खत्म हो गई और हम फाइनली कहाँ पर है, एस वन पे, जो फाइनल स्टेट है, राइट। तो इसलिए दोस्तों हम पूरी स्ट्रिंग खत्म हो जाने के बाद अगर मैं फाइनल स्टेट में हूँ, मतलब मेरी स्ट्रिंग एक्सेप्ट कर ली गई है, मतलब मेरा स्ट्रिंग एंड विथ ए हो रहा है। तो मुझे लग रहा है आप धीरे धीरे समझ पा रहे हैं कि कैसे हमें ऑटोमेटा को डिजाइन करना है। तो दो चीज याद रखिएगा, सबसे छोटी स्ट्रिंग के लिए आप ऑटोमेटा बनाइए, फिर छोटी स्ट्रिंग के बाद अगर बड़ी स्ट्रिंग हो तो उसी ऑटोमेटा को आपको उसमें एक्स्ट्रा ट्रांजिशन ऐड करने होंगे, समझ गए। तो इस तरह दोस्तों आप कोई भी ऑटोमेटा ड्रॉ कर सकते हो। तो आइए मैं आपको नेक्स्ट इसी में एक मॉडिफिकेशन दिखाता हूँ। मान लीजिए दोस्तों मुझे ये वाला प्रॉब्लम सॉल्व करना है जिसमें मुझे उस स्ट्रिंग को एक्सेप्ट करना है जो स्टार्ट हो रहा है और एंड हो रहा है विथ ए, मतलब स्टार्ट भी ए से हो रहा है एंड भी ए से हो रहा है। तो दोस्तों वो सबसे छोटा कौन सा स्ट्रिंग होगा जो ए से ही स्टार्ट हो रहा है, ए से ही एंड हो रहा है? तो आंसर है दोस्तों ए। ए खुद एक ऐसा स्ट्रिंग है जो ए से ही स्टार्ट होता है और ए से ही एंड होता है। यहाँ पर दोस्तों देखिएगा ध्यान से, एंड है मतलब स्टार्ट और एंड दोनों सेम सिंबल ए से होना चाहिए। तो सबसे पहले हम यहाँ पर ड्रॉ करेंगे स्टार्ट स्टेट को, और याद रखिएगा जो सबसे छोटी स्ट्रिंग होगी उसके लिए ऑटोमेटा बनाओ। तो दोस्तों हम स्टार्ट स्टेट में हैं और जैसे ही मुझे यहाँ पर ए मिलता है तो मैं नए स्टेट में चले जाऊँगा, जिस स्टेट को हम कहेंगे फाइनल स्टेट। क्यों फाइनल स्टेट कह रहे हैं? क्योंकि जो सबसे छोटी स्ट्रिंग को एक्सेप्ट करेगा दोस्तों, जो सबसे छोटी स्ट्रिंग को एक्सेप्ट करने के बाद हम जिस स्टेट में जा रहे हैं वो फाइनल स्टेट उसे होना ही होना है, ठीक है। तो इसलिए ये वाला जो है वो फाइनल स्टेट हो जाएगा और इसे मैं कहता हूं एस वन। ध्यान से समझिएगा कि जो सब दो, देखो जो भी हम ऑटोमेटा बनाएँगे वो वो सारी स्ट्रिंग को एक्सेप्ट करेगा जो स्टार्ट विथ ए हो रहा है और एंड विथ ए हो रहा है, इसलिए वो सबसे छोटी स्ट्रिंग को भी एक्सेप्ट करेगा ना। तो इसलिए सबसे छोटी स्ट्रिंग के लिए पहले ऑटोमेटा बना दो। आपको दोस्तों उसके बड़े के लिए बस उसी ऑटोमेटा को थोड़ा मॉडिफाई करना पड़ेगा। जैसे यहाँ पर मैंने बना दिया है। अब जरा यहाँ पर दोस्तों आप सोचिएगा कि ये जो पूरी आपको ऑटोमेटा दिख रही है, इस ऑटोमेटा को मॉडिफाई कैसे करना है, इसमें एक्स्ट्रा ट्रांजिशन ऐड करके कि भाई एस नॉट पे बस मैंने ए के लिए ट्रांजिशन दिखाया, बी के लिए नहीं दिखाया, और एस वन पे दो एस वन पे मैंने ना तो ए के लिए दिखाया ना तो बी के लिए दिखाया। तो समझने की कोशिश कीजिएगा कि दोस्तों अगर मैं एस नॉट पे हूं और मुझे अगर बी मिलता है, इसका मतलब क्या हुआ कि मेरी स्ट्रिंग बी से स्टार्ट हो रही है, लेकिन क्वेश्चन के हिसाब से स्टार्ट विद क्या चाहिए, ए। इसलिए दोस्तों अगर मैं एस नॉट पे हूं और मेरी स्ट्रिंग अगर मुझे बी से स्टार्ट होती है तो मैं कहां पे चले जाऊंगा, डेड स्टेट में। यहाँ पर मैं डेड स्टेट में चले जाऊंगा, यानी कि आगे कुछ भी रहने दो मुझे कोई मतलब नहीं है, क्योंकि वो स्ट्रिंग इनवैलिड हो चुकी है। इसलिए दोस्तों आगे चाहे ए रहने दो बी रहने दो, आप डेड स्टेट में ही रहोगे। आई होप आपको अच्छे से समझ में आया कि अगर आप स्टार्ट स्टेट में हो, मतलब जस्ट आपने स्कैनिंग अभी स्टार्ट की है स्ट्रिंग की और आपको स्टार्ट में ही बी मिल गया, मतलब वो दोस्तों उसने इस क्राइटेरिया को आ, क्या किया, सेटिस्फाई नहीं किया, वो स्ट्रिंग इनवैलिड हो गई, तो आप डेड स्टेट में आ गए। अब चाहे ए रहने दो चाहे बी रहने दो, आप यहीं फंसे रहोगे, आप बाहर नहीं निकल सकते।
दोस्तों, एक बार आप डेड स्टेट की क्या प्रॉपर्टी होती है कि वहाँ से बाहर नहीं निकला जा सकता। मतलब वो कब यूज़ होता है? जब आपको आगे के इनपुट से कुछ मतलब ही नहीं होता। अगर आपकी स्ट्रिंग ए बी से ही स्टार्ट हो गई तो उसने इस क्राइटेरिया को ही फेल कर दिया तो आगे कुछ भी रहने दो, आपसे क्या मतलब उससे, ठीक है? दोस्तों, इस तरह एस नॉट जो है, वहाँ से आपने ए के लिए भी ट्रांजिशन दिखा दिया बी के लिए भी ट्रांजिशन दिखा दिया। तो एस नॉट का भाई काम हो चुका। अब एस वन के बारे में आपको सोचना है कि एस वन पे अगर आपको ए और बी मिलता है तो आप क्या करोगे? तो जरा दोस्तों सोचिएगा कि अगर आपको ए मिलता है तो आप यहाँ पर एस वन के पास पहुँचते हो। लेकिन दोस्तों ए के बाद आपको अगर एक और ए मिलता है या और भी ए कंटिन्यूस आते जाते तो उसका क्या मतलब हुआ होगा? उसका मतलब दोस्तों ये होगा कि आप, आपकी स्ट्रिंग तो ए से स्टार्ट हो रही थी तभी आप एस वन पे पहुँचे थे, और अगर आपके आगे और ए मिलता है मतलब आपकी स्ट्रिंग ए के साथ एंड हो रही है। और दोस्तों क्योंकि ए के साथ एंड हो रही है मतलब ये क्राइटेरिया को सेटिस्फाई कर रहा है, इसलिए आप फाइनल स्टेट में ही रहोगे। मतलब अगर आपको आगे और ए मिलते हैं तो आप इसी में लूप करते रहोगे। उसका सिंपल सा मतलब ये होगा कि आपकी स्ट्रिंग एंड विथ ए हो रही है, और इसलिए देखो स्टार्ट विथ ए हो रही थी तभी आप एस नॉट से एस वन पे पहुँचे, ठीक है? तो अगर दोस्तों हम लोग सिर्फ़ ए की बात करें तो एक ऐसा स्ट्रिंग है जो स्टार्ट विद भी ए हो रहा है एंड विद भी ए हो रहा है। तो अगर आप एस नॉट से पे हो और आपको ए मिलता है तो आप एस वन पे पहुंचोगे, मतलब आपकी स्ट्रिंग ए से स्टार्ट हो रही है। अगर आपको आगे और ए मिलता है, इसका मतलब ये हुआ कि आपकी स्ट्रिंग ए से एंड भी हो रही है। और इसलिए दोस्तों एस वन पे हम लूप करते रहेंगे क्योंकि आपकी जो स्ट्रिंग है वो क्राइटेरिया को सेटिस्फाई कर रही है। example लेकर बताता हूँ। मान लीजिए दोस्तों मेरे पास स्ट्रिंग है ए ए ए, तो इनिशियली मैं स्टार्ट स्टेट में रहूँगा, मैं ए यहाँ पर रीड करूँगा और मैं एस वन पे पहुँच जाऊँगा, ठीक है। आगे दोस्तों मुझे ए मिलता है, फिर से ए मिलता है, तो मैं इसी पे लूप करते रहूँगा और पूरी स्ट्रिंग खत्म हो जाने के बाद मैं फाइनली एस वन पे ही रहूँगा जो फाइनल स्टेट है, इसलिए ये स्ट्रिंग एक्सेप्ट कर ली जाएगी बिकॉज़ ये स्टार्ट और एंड विथ क्या हो रही है, ए हो रही है। अब यहाँ पर दोस्तों सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट ये आएगा कि एस वन पे आपने ए का ट्रांजिशन तो दिखा दिया, लेकिन बी के लिए क्या होगा, ये इंटरेस्टिंग पार्ट है। सो जरा देखिएगा कि अगर सपोज़ अगर सपोज़ मेरे पास ये स्ट्रिंग है ए बी, ठीक है, उसके बाद बी ए, दोस्तों ये एक ऐसी स्ट्रिंग है जो स्टार्ट विथ ए भी हो रही है एंड विथ ए भी हो रही है, ठीक है। तो अगर दोस्तों मुझे इस स्ट्रिंग को एक्सेप्ट करना है तो हमारी जो मशीन बनी हुई है कैसे काम करेगी जरा देखते हैं। हम सबसे पहले स्टार्ट स्टेट एस नॉट पे रहेंगे और हमें शुरू में ए मिला, तो शुरू में ए जैसे ही मिला हम नए स्टेट एस वन पे चले जाएँगे और एस वन पे जाने के बाद दोस्तों अब हम लोग नया कैरेक्टर रीड करेंगे नेक्स्ट वाला। नेक्स्ट क्या है, बी। अब आपको ये डिसीजन लेना है कि एस वन पे हो, अगर आपको बी मिलता है तो आप क्या करोगे। अगर आप ऐसा सोच रहे हो कि एस वन पे अगर मुझे बी मिलता है तो मैं वापस यहाँ पर चले आता हूँ और मैं फिर से वेट करूँगा कि मुझे अगर ए मिलता है तो मैं लौटूँगा, तो दोस्तों यहाँ पर एक गड़बड़ हो जाएगी। गड़बड़ वाले में क्या हो जाएगी कि अगर आपको बी मिलता है और आप वापस एस नॉट पे वापस लौट जाते हो ये सोचकर कि आगे ए मिलने पे मैं वापस से एस वन पे आ जाऊँगा, तो दोस्तों यहाँ प्रॉब्लम ये होगा कि अगर बी के बाद वापस से बी आ जाता है, ध्यान से देखिएगा कि अगर मैं एस वन पे हूँ और मुझे बी मिलता है तो मैं वापस किस पे आ गया, एस नॉट पे आ गया। लेकिन दोस्तों अगर मुझे वापस नेक्स्ट बी मिलता है तो एस नॉट पे रहकर अगर आप अभी आप एस नॉट पे हो, ओके, देखो पहले आप एस वन पे थे, फिर आपको बी मिला तो आप एस नॉट पे आ गए। अगला कैरेक्टर दोस्तों बी है और अभी आप एस नॉट पे हो। दोस्तों एस नॉट पे बी आने पे आप कहाँ पे चले जा रहे हो, आप चले जा रहे हो डेड स्टेट में।
जो गलत हो जाता था, समझे? क्योंकि एक बार आप डेड स्टेट में चले गए तो बाहर नहीं निकल सकते। और आगे कैरेक्टर दोस्तों ए है और आपकी स्ट्रिंग ए से एंड हो रही है, लेकिन अगर आप ऐसा वाला एरो दिखा दोगे तो उसकी वजह से क्या हो जाएगा, ये स्ट्रिंग दोस्तों एक्सेप्ट नहीं की जाएगी। इसलिए हमें यहाँ पर दोस्तों वापस नहीं लौटना होगा, हम वापस नहीं लौट सकते। तो क्या होने वाला है यहाँ पर कि अगर मुझे अगर मुझे S1 पे बी मिलता है तो मैं एक नए स्टेट पे चले जाऊंगा, एक नए स्टेट पे चले जाऊंगा जिसे मैं कहता हूं S2, ठीक है। और दोस्तों S2 पे रहकर मैं वेट करूंगा कि मुझे ए कब मिलेगा। अगर मुझे ए मिलता है मतलब मेरी स्ट्रिंग ए से एंड हो रही है, तो मैं वापस से S1 पे लौट जाऊंगा, ठीक है। जरा समझने की कोशिश कीजिएगा। और अगर दोस्तों मुझे बी मिलता है तो मैं इधर ही पे लूप करूंगा तब तक जब तक मुझे ए नहीं मिल जाता। इसे मैं एक example के जरिए समझाता तो आपको बेहतरीन समझेगा। देखो मेरे पास अगर स्ट्रिंग दोस्तों ये होती थी A A A B B B A, इस स्ट्रिंग को देखिएगा तो आप अलग अलग example लेकर भी देखोगे ना तो आपको अपने आप पता चल जाएगा कि कहाँ हमें जाना चाहिए कहाँ नहीं जाना चाहिए। बस याद रखिएगा कि आपकी जो करेक्ट स्ट्रिंग है वो एक्सेप्ट होनी चाहिए और गलत स्ट्रिंग कोई भी एक्सेप्ट नहीं होनी चाहिए। मतलब आप जो भी ऑटोमेटा डिजाइन कर रहे हो उसमें वो ऑटोमेटा कोई भी गलत स्ट्रिंग को एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए। ऐसा भी हो सकता है कि आपने जो ऑटोमेटा बनाया वो आपकी क्राइटेरिया को सेटिस्फाई कर रहा है, लेकिन वो कुछ गलत स्ट्रिंग भी एक्सेप्ट कर ले रहा है, तो ऑटोमेटा वो गलत होगा। दोस्तों आगे मैं आपको बताऊंगा ऐसे एग्जाम्पल्स। सो देखो हम लोग स्टार्टिंग स्टेट में और मुझे ए मिला तो मैं कहाँ चले जाऊंगा, S1 पे चले जाऊंगा। दोस्तों एक बार मैं S1 पे पहुंच गया और मुझे आगे ए मिलता है तो देखो क्या है, मैं S1 पे ही रहूंगा। फिर मुझे ए मिलता है तो मैं कहाँ पे रहूंगा, S1 पे ही रहूंगा, ठीक है। तो इतना अगर आप स्ट्रिंग देखोगे तो ये स्ट्रिंग दोस्तों ए से स्टार्ट हो रहा है और ए से एंड भी हो रहा है, राइट। तो इतना जो पार्ट है आपको समझ में आया कि आगे आपको कितने भी ए आने दो आप S1 पे ही रहोगे, क्योंकि क्राइटेरिया सेटिस्फाई हो रही है एंडिंग विथ ए वाली। लेकिन दोस्तों जैसे ही मुझे बी मिलता है मतलब क्राइटेरिया फेल हो गई एंडिंग विद ए वाली, तो मैं नए स्टेट चला आया S2 पे। अब आगे दोस्तों मुझे यहाँ पर एक बार मैं S2 पे चले आया और मुझे अगर आगे दो बी मिलते हैं तो मैं S2 पे ही लूप करूंगा। क्यों? क्योंकि मैं वेट करूंगा कि जैसे मुझे ए मिलेगा मैं वापस से S1 के पास चला जाऊंगा। उसका मतलब ये होगा कि आपकी स्ट्रिंग किसके साथ एंड हो रही है, ए के साथ एंड हो रही है। तो दोस्तों मैं S2 पे रहूं और मुझे नेक्स्ट कैरेक्टर क्या मिलता है, यहाँ पर बी मिलता है, तो मैं S2 पे ही लूप करूंगा। फिर से अगला कैरेक्टर बी मिलता है तो मैं S2 पे ही रहूंगा। फिर जैसे ही नेक्स्ट कैरेक्टर दोस्तों ए मिलता है तो मैं वापस S2 से, अभी तक S2 पे ही हूं, जैसे ही मुझे ए मिलेगा मैं S2 से कहाँ चले जाऊंगा, S1 पे चले जाऊंगा। और अब मैं फाइनल स्टेट में हूं और स्ट्रिंग भी खत्म हो चुकी है, यानी ये स्ट्रिंग सही है। लेकिन जरा सोचिए दोस्तों इसके बाद अगर फिर से बी आ जाता था तो मैं वापस से S2 पे चले जाता था और तब तक S1 के पास नहीं जाता था तब जब तक ए ना मिल जाए। मतलब आप अब समझ रहे हैं अच्छे से। तो S1 के पास दोस्तों तभी जाया जा रहा है जब आपको ए मिले, मतलब S1 उस चीज को रिप्रेजेंट कर रहा है जो स्ट्रिंग ए के साथ एंड हो रही है और ए के साथ स्टार्ट हो रही है। तो अब आपको यहाँ पर ये एक चीज नोट करना था बस कि S1 से S0 वाला जो ट्रांजिशन था वो गलत क्यों था, ठीक है, क्योंकि वो हमारी स्ट्रिंग को एक्सेप्ट नहीं कर रहा था। तो ये दोस्तों करेक्ट डायग्राम होगा फॉर दिस सिचुएशन। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जिसके अंदर मुझे ड्रॉ करना है। जैसे ये ये बढ़ते आएगा ना आगे, वैसे वैसे आपको पूरा अच्छे से डेवलप हो जाएगा। कुछ अभी और मैं दस पंद्रह एग्जाम्पल्स आपको कराऊँगा तो धीरे धीरे आपकी लॉजिक पूरी बिल्ड हो जाएगी हाँ भाई सोचा कैसे जा रहा है, ठीक? तो देखो स्टार्टिंग विथ ए है एंड एंडिंग विथ बी है, ठीक है? ए से स्टार्ट हो रहा है और एंड विथ क्या हो रहा है? बी हो रहा है, ठीक? तो सबसे छोटी कौन सी स्ट्रिंग है जो ए से स्टार्ट हो और बी से एंड हो, वो है दोस्तों ए बी राइट तो आप पहले ए बी के लिए ऑटोमेटा बनाओ। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले एक फाइनल स्टार्ट स्टेट बनाऊँगा, जिसे मैं कहता हूँ एस नॉट और एस नॉट पे दोस्तों जैसे ही मुझे ए मिलेगा, मैं एक नए स्टेट पे चले जाऊँगा, लेकिन वो स्टेट फाइनल स्टेट नहीं होगा। क्यों? क्योंकि फाइनल स्टेट वो होगा जो ए बी को एक्सेप्ट करे, ना कि सिर्फ़ ए को, ठीक है? तो ए मिलने पे मैं एस वन पे जाऊँगा और जैसे दोस्तों मुझे बी मिलता है, जैसे मुझे बी मिलता है, मैं एक नए स्टेट पे चले जाऊँगा, जो हमारा होगा फाइनल स्टेट जिसे मैं कहता हूँ एस टू क्यों फाइनल स्टेट होगा? क्योंकि दोस्तों उसे ए बी को एक्सेप्ट करना है। तो ए के बाद बी मिलता है तो जो आप जिस स्टेट पे पहुंचोगे वो फाइनल स्टेट उसे होना ही है, क्योंकि ए बी अगर एक्सेप्ट करना है तो ए और बी को रीड करने के बाद जो भी स्टेट पे हो वो फाइनल स्टेट होना चाहिए। इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि सबसे छोटे स्ट्रिंग के लिए आप पहले ऑटोमेटा बनाओ, वो ऑटोमेटा दोस्तों आप मॉडिफाई करके बड़े के लिए आपको करने का है। मॉडिफाई क्या करना होगा, जितने भी स्टेट्स पे आप देख रहे हो जो ट्रांजिशन नहीं दिए गए हैं वो आपको ऐड करने हैं। जैसे आप अगर एस नॉट पे हो तो यहाँ पर एस नॉट पे मैंने ए के लिए ट्रांजिशन दिखाया है, बी के लिए नहीं दिखाया, तो बी के लिए ऐड करो। तो दोस्तों क्राइटेरिया के हिसाब से आपका जो स्ट्रिंग है वो ए के साथ स्टार्ट होना चाहिए। और अगर आप स्टार्टिंग स्टेट पे हो और आपको इनिशियली बी मिल जाता है, स्टार्टिंग स्टेट मतलब जस्ट आपने स्कैनिंग चालू की है और आपको बी मिल गया, तो आप कहाँ चले जाओगे? आप दोस्तों चले जाओगे डेड स्टेट में। तो यहाँ से आप सीधा जंप मारोगे, यहाँ से आप लोग चले जाएँगे बी मिलने पर दोस्तों डेड स्टेट में। और एक बार डेड स्टेट में चले गए तो आगे कुछ भी रहने दो, आपको मतलब नहीं है। मतलब समझने की कोशिश कीजिएगा दोस्तों कि अगर आपकी स्ट्रिंग ए से स्टार्ट नहीं हो रही है, अगर आपको इनिशियली बी मिल गया, मतलब आगे आपको कुछ भी रीड करके कोई मतलब नहीं है, इसलिए आप डेड स्टेट में चले गए, ठीक है। तो इस तरह दोस्तों एस नॉट पे मैंने ए के लिए भी ट्रांजिशन दिखा दिया और बी के लिए भी ट्रांजिशन दिखा दिया। अब बात करते हैं एस वन की। दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन क्या है कि आपकी स्ट्रिंग ए से स्टार्ट होनी चाहिए और बी से एंड होनी चाहिए, ठीक है। बीच में कुछ भी रहे हमें क्या लेना देना उससे। तो जरा समझने की कोशिश कीजिएगा कि दोस्तों अगर मैं एस नॉट से एस वन पे पहुँचा, क्यों पहुँचा? क्योंकि स्ट्रिंग ए से स्टार्ट हो रही थी, है ना, ए का ट्रांजिशन है तभी आप एस वन पे पहुँचे। अब आगे अगर आपको दोस्तों और कितने भी ए मिल जाए उससे आपको कोई मतलब रहेगा नहीं, क्योंकि आप अब वेट कर रहे हो आपको बी कब मिलेगा, क्योंकि ए मिल चुका है तभी आप एस वन पे पहुँचे हो। फिर से सोचिए, फिर से सोचिए कि दोस्तों हम एस नॉट से एस वन पे कब पहुँचे, जब मेरी स्ट्रिंग ए से स्टार्ट हो रही थी। अब मेरे को ये देखना है कि बी कब आएगा, ताकि मैं ये जान पाऊँ कि मेरी स्ट्रिंग बी से एंड हो रही है कि नहीं हो रही है। दोनों क्राइटेरिया सेटिस्फाई होना चाहिए, एंडिंग विद बी चाहिए। तो अगर ए के बाद दोस्तों मुझे फिर से ए मिल जाता है तो क्या उसमें मुझे कोई इंटरेस्ट रहेगा? नहीं रहेगा, क्योंकि वो ए कुछ काम का नहीं है, मैं बी के लिए वेट कर रहा हूँ। इसलिए दोस्तों अगर एस वन पे आपको ए मिलता है तो आप यहीं पे वेट करोगे, यहीं पे लूप करोगे, मतलब कितने भी ए आने दो इसी पे हम लूप करते रहेंगे, लूप करते रहेंगे जब तक मुझे बी नहीं मिल जाता। जैसे दोस्तों बी मिल जाता है तो मैं तुरंत फाइनल स्टेट में पहुँच जाऊँगा, ये सोचकर कि वो लास्ट वाला बी है। लेकिन जरूरी है क्या वो लास्ट वाला बी हो? नहीं। इसलिए दोस्तों एस टू पे आपको आगे डिसीजन लेना पड़ेगा कि बी मिलने पे क्या करोगे और ए मिलने पे क्या करोगे।
तो S1 पे देखो मैंने दोनों ट्रांजिशन बना दिए ए के लिए भी बना दिया और बी के लिए बना दिया। अब S2 पे दोस्तों हमें रिमेनिंग ट्रांजिशन बनाने हैं ए और बी के लिए। दोस्तों अगर ये ए के बाद ये चार ए आया तो हम S1 पे ही लूप करेंगे चारों के लिए। जैसे ही मुझे बी दिखा, मैं फाइनल स्टेट में पहुँच जाऊँगा और मेरी स्ट्रिंग एक्सेप्ट कर ली जाएगी। लेकिन दोस्तों जैसे ही बी के बाद वापस से ए आ जाता है तो आपकी स्ट्रिंग दोस्तों बी के साथ एंड नहीं हो रही है। इसलिए आप यहाँ पर वापस से लौट जाओगे। कहाँ लौट जाओगे? आप वापस से लौट जाओगे S1 के पास। समझ गए? दोस्तों S1 का यहाँ पर क्या यहाँ पर क्राइटेरिया है? सॉरी S1 की क्या यहाँ रिस्पॉन्सिबिलिटी है? S1 पे आप तब जा रहे हो जब आपको ए मिल रहा है। देखो, आप कहीं से भी S1 पे तभी जा रहे हो जब आपको ए मिल रहा है। तो जैसे ही आपको ए मिला तो आप S1 पे वापस लौट जाओगे। अब आपको बी मिलने के बाद वापस से आप S2 पे आओगे, ठीक है? तो दोस्तों, अगर हम S1 पे हैं और मुझे बी मिलता है मतलब मेरी स्ट्रिंग बी से एंड हो रही है और वो हमें फाइनल स्टेट में लेके जाएगी। फाइनल स्टेट में पहुँच गए और वापस से आपको ए मिल रहा है मतलब आपकी स्ट्रिंग अभी एंड नहीं हो रही बी के साथ। तो इसलिए आप वापस से S1 पे पहुँच गए और आप वेट करोगे बी का। लेकिन दोस्तों, अगर आप S2 पे हो, आप जरा समझिए यहाँ पर कि अगर मेरी स्ट्रिंग एंड विद बी होती थी और आगे मैं कितने भी बी लगा दूँ तो भी मेरी स्ट्रिंग एंड विद बी होती थी। इसलिए दोस्तों, अगर आप S2 पे पहुँच गए, पहुंचोगे कब? जब आपको एक बी मिलेगा। तो उसके आगे कितने भी बी रहने दो, आपकी स्ट्रिंग बी के साथ ही एंड होगी। इसलिए दोस्तों S2 पे कितने भी बी आने दो, आप यहीं पे लूप करोगे, क्योंकि आपकी स्ट्रिंग वैलिड स्ट्रिंग है। तो जरा इसे हम एक और example के ज़रिए समझते हैं। मान लीजिए मेरा स्ट्रिंग जो है दोस्तों, वो ये कुछ इस तरह है। A A A B B A B okay तो ये स्ट्रिंग कैसे एक्सेप्ट की जाएगी, जरा इसे देखते हैं। हम पहले एस नॉट पे रहेंगे और मुझे ए मिलेगा तो मैं पहुँच जाऊँगा कहाँ पर? एस वन पे पहुँच जाऊँगा। दोस्तों, एक बार मैं एस वन पे पहुँच गया तो आगे मुझे अगर दो बार ए मिलता है तो मैं एस वन पे ही लूप करूँगा, समझे? तो पहला ए मिलने पर भी हम एस वन पे ही रहेंगे, दूसरा ए मिलने पर ही हम एस वन पे रहेंगे। जैसे ही मैं नेक्स्ट कैरेक्टर रीड करूँगा बी तो दोस्तों मैं एस वन पे रह के अगर बी रीड करता हूँ तो मैं अपनी ट्रांजिशन कर लूँगा नए स्टेट में एस टू में, ये अज्यूम करके कि मेरी स्ट्रिंग बी से एंड हो रही है। लेकिन आगे और भी है तो आगे जैसे ही मैं रीड करता हूँ तो मुझे फिर से बी मिलता है तो कोई दिक्कत नहीं। एक बार हम एस टू पे पहुँच गए और मुझे और भी मिल रहा है मतलब मेरी स्ट्रिंग बी के साथ ही एंड हो रही है। आप बस इतने स्ट्रिंग को देखिए, इतनी स्ट्रिंग दोस्तों बी से एंड हो रही कि नहीं हो रही, इतनी स्ट्रिंग, राइट? तो आगे क्या है मुझे नहीं पता, ठीक है? तो जब तक मुझे बी भी दिख रहा है तब तक मैं एस टू पे ही रहूँगा, क्योंकि मेरी स्ट्रिंग बी से एंड हो रही है। जैसे ही मुझे ए मिलेगा आगे, वैसे ही भाई प्रॉपर्टी फेल हो गया फिर, तो मैं तुरंत वापस एस वन पे चला जाऊँगा, ये अज्यूम करके कि आगे मुझे बी मिलेगा। और जैसे ही दोस्तों मुझे बी मिलेगा, मैं वापस से एस वन से कहाँ चला आऊँगा, एस टू पे चले आऊँगा। और इस तरह स्ट्रिंग खत्म हो गई और फाइनली मैं एस टू पे हूँ और मेरी स्ट्रिंग एक्सेप्ट कर ली जाएगी। तो आई होप दोस्तों आपको अच्छे समझ में आया कि इन ऑटोमेटास को कैसे ड्रॉ करना है, ये आपको चारों अच्छे समझा होगा। आइए नेक्स्ट वीडियो में और कुछ और, और एग्जाम्पल्स देखते हैं।